तो अब बारी है एक्सरसाइज की। यहाँ पे फर्स्ट क्या है क्वेश्चन, दर्जी चूहे की किस बात से डर गया? तो दर्जी चूहे की इस बात से डर गया कि वो रातों रात आएगा और उसके सारे कपड़े कुतर देगा। चूहा टोपी क्यों पहनना चाहता था? तो चूहा टोपी पहन के सुंदर राजकुमार के जैसा लगना चाहता था, इसलिए वो टोपी पहनना चाहता था। चूहा टोपी पर सितारे क्यों लगवाना चाहता था? तो चूहो, चूहे को जो टोपी थी वो सादी लगी और वो उसको कुछ अच्छा बनाना चाहता था, इसलिए वो उस पर सितारे लगवाना चाहता था। दर्जी ने चूहे को टोपी सिलने से क्यों मना कर दिया? तो दर्जी को लगा कि चूहा जो है वो उसका वक्त बर्बाद कर रहा है, इसलिए उसने चूहे को टोपी सिलने से मना कर दिया। ये वाले क्वेश्चन आंसर है वो आपको अपनी हिंदी की नोटबुक में फिल करने हैं। उसके बाद पहले क्या हुआ, यहाँ पे कुछ सेंटेंस दिए गए हैं और ये सेंटेंस है वो स्टोरी में से है। तो इस स्टोरी को आपको पहले पढ़ना है और उनमें से, इन सेंटेंस में से पहला, पहला सेंटेंस कौन सा आएगा, दूसरा कौन सा आएगा वो आपको लिखना है। जैसे कि चूहा तैयार होकर शहर की तरफ निकला, ये वाला सेंटेंस पहला। फिर उसने क्या कहा, फिर, फिर वो कहाँ गया, तो फिर वो, वो जो था वो चूहे को रेशमी कपड़े की कतरन मिली। फिर वो क्या, फिर उसने क्या कहा, तो फिर वो दर्जी के पास गया, तो दर्जी ने चूहे की टोपी सिल दी। फिर क्या, टोपी सिलवाने के बाद वो कहाँ गया, तो वो दुकानदार के पास सितारे लेने गया। और उसके बाद क्या किया उसने, बाद उसके बाद चूहा जो था वो राजा के दरबार में गया और उसके बाद चूहा जो था वो सिंहासन पर बैठ गया। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो पहले घटना घटी वो वाला सेंटेंस पहले आएगा। तो इस तरह से आपको जो ये सारे सेंटेंस है वो क्रम में आपको हिंदी की नोटबुक्स में लिखने हैं। फिर उसके बाद तुम्हारी समझ में बारिश के मौसम में ऐसा क्या होता है जिससे चूहे अपनी बिल से निकल नहीं पाया होगा? तो बारिश के कारण चारों ओर पानी फैल जाता है, जिसके कारण वो अपनी बिल से बाहर नहीं निकल पाया होगा। क्या तुम्हें भी चूहा नटखट लगा? क्यों? तो आपको लगा ना? हाँ, तो चूहा जो था वो नटखट था क्योंकि उसने बड़ी होशियारी से सबसे अपना काम निकलवा लिया। कपड़े वाले ने, दर्जी ने, सितारे वाले ने चूहे की बात पर ध्यान नहीं दिया। तुम्हें इसका कारण क्या लगता है? तो, तो चूहा जो था वो कभी टोपी पहनता नहीं है, इसीलिए उन सबको लगा कि ये चूहा जो है वो उनका वक्त बर्बाद करने आया है।
तो ये वाले क्वेश्चन आंसर है, वो भी आपको अपनी हिंदी की नोटबुक में फिल करने हैं। नेक्स्ट वाली, किसके पास जाओगे? चूहा अपने कामों के लिए बहुत से लोगों के पास गया। इन कामों के लिए तुम किसके पास जाओगे? तो यहाँ पे कुछ काम के नाम दिए गए हैं। तो हम उसके लिए किसके पास जाएँगे, वो सामने खाली जगह दी गई है, उसमें लिखना है। जैसे कपड़ा खरीदने के लिए तो बाज़ार में बजाज के पास, यहाँ या तो फिर कपड़े बेचने वाले के पास, फिर लकड़ी की कुर्सी बनाने के लिए बढ़ई के पास, या तो कुर्सी बनाने वाले के पास, फिर किताब पर जिल्द लगवाने चढ़वाने के लिए तो किताब बेचने वाले के पास, फिर बाल कटवाने के लिए नाई के पास, फिर मोहल्ले की रखवाली करवाने के लिए चौकीदार के पास, मिट्टी की दिए और सुरानी खरीदने के लिए कुम्हार के पास, और माँ की घड़ी ठीक करवाने के लिए घड़ी वाले के पास। तो ये वाली एक्सरसाइज आपको अपनी टेक्स्ट बुक्स में फिल करनी है। उसके बाद की फिल इन द ब्लैंक्स यानी कि खाली जगह भरो, एक अनेक। इस कमरे में दो खाली जगह है। तो यहाँ ये जो एक्सरसाइज है वो एक वचन और बहुवचन वाली है, जो आप आपको मैंने पहले ग्रामर में एक वचन और बहुवचन सिखवाया था ना, तो ये वाली एक्सरसाइज है वो उसी से रिलेटेड है। यहाँ पे जो ब्रैकेट्स दिए गए हैं उसमें एक वचन के वर्ड्स दिए गए हैं, उसके हमें बहुवचन करने हैं। जैसे कि इस कमरे में दो खाली जगह है तो एक हो तो खिड़की होती है, मगर दो हो तो खिड़कियाँ। तो यहाँ पे खाली जगह में आएगा खिड़कियाँ। फिर बुआ समी समीना के लिए ढेरों खाली जगह लाई कॉपी, तो उसके बहुवचन क्या होगा, कॉपियाँ। फिर खाली जगह मैदान में फुटबॉल खेल रही है, तो एक है तो लड़की और एक से ज़्यादा हो तो लड़कियाँ। फिर गोविंद तेजी से खाली जगह चढ़ रहा था, तो एक हो तो सीढ़ी, मगर बहुत हो तो सीढ़ियाँ। और लास्ट में गंदी जगह पर खाली जगह भिनभिनाती रहती है, तो एक है तो मक्खी, मगर ढेर सारी हो तो मक्खियाँ। तो ये वाली एक्सरसाइज है वो एक वचन बहुवचन वाली है। और खाली जगह ब्रैकेट्स में एक वचन दिया गया है और खाली जगह में आपका उसको खाली जगह में उसका बहुवचन आपको लिखना है। तो ये एक्सरसाइज आपको इस तरह से आपकी टेक्स्ट बुक्स में फिल करनी है। उसके बाद वाली है दर्जी अपने काम में कैंची, फीते, मशीनें, धागे आदि का इस्तेमाल करता है। ये लोग किन किन चीज़ों की मदद से अपना काम करते हैं? तो बढ़ई जो है वो लकड़ी और आरी, फिर रसोईया तो बर्तन, फिर गैस, चूल्हा, फिर डॉक्टर है तो इंजेक्शन, कैंची, थर्मोमीटर, फिर कुम्हार तो मिट्टी, फिर चक्की, फिर चित्रकार तो रंग, ब्रश, कागज़, किसान तो हल, बीज, कुल्हाड़ी, इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करता है। तो जो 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 व्यक्ति जिस जिस चीज़ का इस्तेमाल करता है वो आपको यहाँ पे खाली जगह में फिल करना है। ये वाली एक्सरसाइज आपको टेक्स्ट बुक्स में फिल करनी है। और इसके बाद की है दर्जी शब्द में र की आवाज़ है, जिसके ऊपर ऐसा निशान लगाकर लिखा जाता है। ऐसे ही कुछ और शब्द लिखो। तो जो दर्जी होता है उसमें र लिखा होता नहीं है और जी के ऊपर ऐसा निशान बनाया जाता है। मगर फिर हम जब भी बोलते हैं तो र का इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे ही कुछ शब्द हमें लिखने हैं जिसमें र का इस्तेमाल होता है, मगर वो लिखने।